दोस्तों नमस्कार। आज मैं आपको एक ऐसे हस्ती के बारे में बताने जा रहा हूँ जिसके बारे में बहुत कम लिखा गया है, बहुत कम लोग जानते हैं, और उस हस्ती का नाम है sir B N Rau. Sir B N Rau हमारे Constitution के ड्राफ्टर थे, वही मेन आर्किटेक्ट थे। बी आर अंबेडकर को तो हम लोग वैसे ही बोल देते हैं कि उन्होंने Constitution बनाया, लेकिन असली Constitution लिखने वाले जो व्यक्ति थे वो सर BN Rau थे। BN Rau अठारह सौ सत्तासी फरवरी में मैंगलोर के किसी गांव में पैदा हुए थे। उनके पिताजी उस ज़माने के जाने माने डॉक्टर थे। BN Rau की पढ़ाई मैंगलोर में हुई, केनरा हाई स्कूल में हुई थी, और उसके बाद फिर वो ग्रेजुएशन करने के लिए मद्रास प्रेसिडेंसी में चले गए थे, जहां से उन्होंने 1905 में ग्रेजुएशन किया था और इंग्लिश, फिजिक्स और संस्कृत में टॉप किया था। उसके बाद 1906 में उन्होंने मैथमेटिक्स से ग्रेजुएशन किया, यानी कि उनके पास में चार सब्जेक्ट में ग्रेजुएशन की डिग्री थी। वो स्कॉलरशिप में ट्रिनिटी कॉलेज Cambridge में चले गए और वहाँ 1909 में उन्होंने ट्राइपस किया। BN Rau ने सिविल सर्विसेज 1909 का इम्तिहान दिया और 1910 में सिविल सर्विसेज ज्वाइन की। सिविल सर्विसेज के ज्वाइन करने के बाद उन्हें ईस्ट बंगाल में पोस्ट कर दिया गया और वहाँ पर वो ब्रिटिश गवर्नमेंट के अंदर में काम करते रहे। अंग्रेज़ों के ज़माने में जितने भी कॉन्स्टिट्यूशनल काम हुआ करते थे सब उन्होंने किया। 1933 में जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुई थी उसमें भी वो उसका जो मेमोरेंडम है वो BN Rau sir ने ड्राफ्ट किया था। 1935 में जब वो हिंदुस्तान में वापस आए तो उन्होंने reform office of government of India में काम किया, जहां पर government of India act 1935 draft किया गया था।
उसके बाद उन्हें कलकत्ता हाई कोर्ट का जज बना दिया गया था और फिर उनको 1944-45 में जम्मू कश्मीर का प्राइम मिनिस्टर बना दिया गया था, लेकिन जम्मू कश्मीर के प्राइम मिनिस्टर पद से राजा हरि सिंह से कुछ खिलाफत होने के कारण उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया था। उसके बाद वो कलकत्ता हाई कोर्ट के परमानेंट जज बन गए थे और फिर 1946 में उन्हें Constituent Assembly में एडवाइज़र के तरीके से रखा गया था। यहाँ ये बताना ज़रूरी है कि जिस कॉलेज में नेहरू जी पढ़ते थे वहीं पर Cambridge में, वहीं पर BN Rau ने पढ़ाई की थी और उनकी दोस्ती थी। और ये एज सेक्रेटरी वाइसराय का काम कर रहे थे और इसीलिए नेहरू के कहने पर ही उनको एडवाइज़र ऑफ Constitutional Assembly बनाया गया था। Rau साहब ने 1936 में ही बना दिया गया था, उनको को बना दिया गया था। उनको Constitution का जनरल स्ट्रक्चर और डेमोक्रेटिक फ्रेमवर्क बनाने की जिम्मेदारी दी गई थी। उन्होंने फरवरी 1948 में यह ड्राफ्ट तैयार कर दिया गया था, जिस ड्राफ्ट को डिबेट किया गया, रिवाइज किया गया और फाइनली 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अडॉप्ट किया गया था। डॉक्टर अंबेडकर साहब ने और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद साहब ने अपनी स्पीच में सारा श्रेय Constitution को बनाने का BN Rau साहब को ही दिया गया था। Constitution बनाने के, Constitution का ड्राफ्ट बनाने के वक्त sir BN Rau ने अमेरिका, कनाडा, आयरलैंड और यूनाइटेड किंगडम जैसे देशों की यात्रा की थी और वहाँ के जजों से मुलाकात किया था।
बी आर अंबेडकर ने 25 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को जब ड्राफ्ट एक्सेप्ट हो रहा था उस समय कहा था, The credit that is given to me does not really belong to me, it belongs to Sri Sir B N Rau, the constitutional advisor of Constitution Assembly who prepared rough draft of the Constitution for the constitution of the drafting committee. B N Rau ने Burma का भी Constitution ड्राफ्ट किया था 1947 में। यहाँ पर यह कहना बहुत आवश्यक हो जाता है कि BN Rau साहब ने जो Constitution हमको दिया वो Constitution किसके कहने पर ड्राफ्ट किया गया था और किसके कहने पर बनाया गया था। एक्चुअली BN Rau की दोस्ती नेहरू साहब से थी और नेहरू साहब के कहने पर ही BN Rau ने Constitution Assembly में एज एडवाइजर ये ड्राफ्ट तैयार किया था। आप लोगों को मालूम है कि इंडिपेंडेंट India एक्ट 1935 के बाद भारत के प्रधानमंत्री पद पर पंडित जवाहरलाल नेहरू ही थे और पंडित जवाहरलाल नेहरू के कहने पर ही इस Constitution का Rau साहब ने ड्राफ्ट कमेटी के सामने प्रस्तुत किया और जब कमेटी, जो कमेटी बनी थी उसके अंदर महात्मा गांधी साहब नहीं थे। महात्मा गांधी को, महात्मा गांधी की बातों को वहाँ पे मानने के लिए कोई तैयार नहीं था, क्योंकि सारा का सारा जो Constitution बनाया गया था वो तो जवाहरलाल नेहरू साहब ने ही बनाया था। रही बात जिस समय Constitution Assembly का डिस्कशन और डिबेट चल रही थी उस समय हिंदुस्तान में धार्मिक आधार पर दंगे हो रहे थे और महात्मा गांधी साहब उन्हीं दंगों को ख़त्म करने में बिजी थे। हमारे Constitution में कुल 448 आर्टिकल हैं, 25 भागों में है, 12 शेड्यूल हैं, 5 अपेंडिसेस हैं और 100 से ज़्यादा अमेंडमेंट हो चुके हैं।
हम भारतीयों के ऊपर ऐसी हस्तियों का ज्ञान न देने का श्रेय और हमारी जिज्ञासा को मिसलीड करने का श्रेय अगर किसी को जाता है, वो उन लोगों को जाता है जिन लोगों ने सर BN Rau के योगदान को इतिहास के पन्नों से बिल्कुल उड़ा दिया है। यहाँ पर यह कहना ज़रूरी है कि BN Rau साहब Security Council में भारत के प्रतिनिधि थे और उन्हें यूनाइटेड नेशन का सिक्योरिटी सेक्रेटरी जनरल भी बनाने का प्रस्ताव था, लेकिन उसी समय उनका International Court of Justice Hague में सिलेक्शन हो गया और वो 1952 में वहाँ पर चले गए। और वहीं पर जब वो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के जज थे 1953 में उनका देहांत हो गया। ये छोटा सा वीडियो आपको ये बताने के लिए था कि इतिहास के पन्नों में कुछ ऐसे हस्तियाँ हैं जिनको हम लोग नहीं जानते हैं और मेरा पूरा प्रक्रम रहता है, फुल एफर्ट जिसे बोलते हैं, कि मैं ऐसी हस्तियों को कहीं ना कहीं से खोज निकालूं और आपके सामने प्रस्तुत करूं। आशा है ये छोटा सा 10-11 मिनट का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों यारों के साथ सोशल मीडिया में इसको शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करना ना भूलें, जिससे कि मैं आगे और इसी तरीके से हस्तियों को आपके सामने, अनजान हस्तियों को आपके सामने लाता रहूं। मिलते हैं अगले अंक में किसी और हस्ती के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, शुभ रात्रि।